हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से तैयारी भी चल रही होगी। सो आज हम करने वाले हैं Monthly MCQ Series का part two for the month of February. अगर आपने इसका प्रीवियस पार्ट नहीं देखा है तो आई बटन पे आप क्लिक कर सकते हो, यहाँ पे आपको इसका लिंक विजिबल हो जाएगा। एंड इस लेक्चर की PDF के लिए आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया हुआ है। ठीक है, यहाँ से आप जो PDFs हैं उनको डाउनलोड कर पाओगे। ठीक है, सो चलिए जल्दी से स्टार्ट करेंगे आज का लेक्चर। फर्स्ट आपका क्वेश्चन है, which company has signed liquefied natural gas purchase agreement with Abu Dhabi National Oil Company? तो इनमें से कौन सी आपकी इंडिया की कंपनी है जिसने liquefied natural gas purchase agreement sign किया है 10 सालों के लिए Abu Dhabi National Oil Company के साथ? तो आंसर आपका हो जाएगा it is GAIL India Limited. ठीक है, answer here is option number D. अब ये जो अग्रीमेंट है, इस अग्रीमेंट के तहत जो आपका Abu Dhabi National Oil Company है ये लगभग 0.5 मिलियन मेट्रिक टन्स पर ईयर जो एलएनजी है वो इंडिया को भेजेगी, या आप बोल सकते हो जो गेल इंडिया है वो इसे परचेज करेगा इस कंपनी से। ठीक है, एंड जो ये अग्रीमेंट है वो 2026 से स्टार्ट होगा आपका for a period of a 10 years. ठीक है, नाउ अब जो गेल इंडिया है, गेल इंडिया के आपके करंट चेयरमैन का मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? इनका नाम है संदीप गुप्ता, संदीप कुमार गुप्ता, एंड हेडक्वार्टर्स का न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। ठीक है, और नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, in January 2024 the President Draupadi Murmu appointed dash members to the 16th Finance Commission. तो रिसेंटली जो हमारी प्रेसिडेंट है द्रौपदी मुर्मू जी, इन्होंने 4 मेंबर्स जो हैं वो अपॉइंट किए हैं सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन के लिए। तो आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब इनमें से 3 आपके फुल टाइम मेंबर्स हैं, कौन कौन से हैं? अजय नारायण झा जो former secretary of department of expenditure and former member रह चुके हैं फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के, एनी जॉर्ज मैथ्यू जो फॉर्मर स्पेशल सेक्रेटरी हैं रह चुके हैं डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर के। ठीक है, साथ में ही निरंजन रा, राज अध्यक्ष executive director of a policy consultancy firm Artha Global. ठीक है, साथ में ही एक पार्ट टाइम मेंबर यहाँ पे अपॉइंट किए गए हैं सौम्या कांति घोष। ठीक है, which is group chief economic adviser of a State Bank of India. ठीक है, साथ में ही कुछ टाइम पहले जो अरविंद पनागरिया हैं इनको जो है सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन का चेयरमैन भी बनाया गया था। ठीक है, and he is a former vice chairman of your NITI Aayog. ठीक है, नाउ नेक्स्ट है, name the company और organisation that has collaborated with Amber Group to establish a joint special purpose vehicle for shared services. तो इनमें से कौन सी आपकी कंपनी है जिन्होंने एम्बर ग्रुप के साथ जो है पार्टनरशिप की है, कोलैबोरेशन किया है एस्टैब्लिश करने के लिए special joint special purpose vehicle for shared services? तो answer here is it is Tita Titagarh Rail System Limited. ठीक है, आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी। अब जो स्पेशल पर्पस व्हीकल है, ठीक है, ये बेसिकली यहाँ पे सेटअप किए जाएंगे, ये सेटअप करेंगे न्यू फैसिलिटी इंडिया में for manufacturing the critical railway components and sub system which is used in the manufacturing the railway and metro coaches. ठीक है, साथ में ही ये दोनों जो ऑर्गेनाइजेशन है ये दोनों यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं one twenty, one twenty crore rupees each to obtain around 50% of each in the special purpose special purpose vehicle for setting up a new railway component business as well as इसके साथ साथ ये जो है फ्रेश इक्विटी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे कर रहे हैं फिरेमा इटली में, ठीक है। Now next है, who is appointed as the ninth chairman of our Telecom Regulatory Authority of India, that is TRAI, by appointment committee of cabinet. तो ACC ने यहाँ पे अपॉइंटमेंट किया है, अपॉइंट किया है आपके अनिल कुमार लोधी को, ठीक है। यहाँ पे आप इनकी इमेज देख सकते हो, अनिल कुमार लोधी जो फॉर्मर रेलवे बोर्ड चेयरमैन रह चुके हैं एंड सीईओ रह चुके हैं, ठीक है। इन्हें जो है अपॉइंट किया गया है as a ninth chairman Telecom Regulatory Authority of India का, ठीक है। अब इन्होंने सक्सीड किसे किया है, इनका नाम है पीडी वघेला एंड इस इनका जो टेन्योर है वो आपका तीन साल का रहेगा, फाइन। अब यहाँ पे जो तराई है, तराई का हेडक्वार्टर कहाँ लोकेटेड है, इस ये लोकेटेड है आपका न्यू दिल्ली, दिल्ली में, और इसे 1997 में स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, recently in Jan the Harun, uh, Harun Rashid Khan is appointed as a part time chairman of which small finance bank. तो इनमें से कौन सा स्मॉल फाइनेंस बैंक है जिसके ये पार्ट टाइम चेयरमैन बनाए गए हैं? तो आंसर आपका हो जाएगा it is option number C, A U small finance bank, ठीक है। अभी हमने ये भी पढ़ा था A U small finance bank के साथ जो आपका फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक है उसका मर्जर हो रहा है, तो ये भी ध्यान में रखना है, ठीक है। अब A U small finance bank की बात करें तो इसका जयपुर राजस्थान में हेडक्वार्टर है, M D and C O Sanjay Agarwal है और इसे 1996 में स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। यहाँ पे आप न्यूज़ का आर्टिकल देख सकते हो। Now next question है, the Shaheed Diwas is annually observe across India on. So Shaheed Diwas हम ऑब्जर्व करते हैं थर्टीएथ ऑफ January को, क्योंकि थर्टीएथ January 1948 में नथुराम गोडसे जी ने महात्मा गांधी जी को गोली मारी थी, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो महात्मा गांधी जी की डेथ एनिवर्सरी होती है उस टाइम, उस दिन हम ऑब्जर्व करते हैं शहीद दिवस, ठीक है। एंड इस बार हमने इनकी 76 डेथ एनिवर्सरी ऑब्जर्व की थी, ठीक है। इसी के साथ यहाँ पे 23 मार्च को भी शहीद दिवस मनाया जाता है, ठीक है, इंडिया में। और उस टाइम पे जो सेक्रीफाइस किए थे भगत सिंह जी ने, राजगुरु जी ने और सुखदेव जी ने, उनकी याद में हम शहीद दिवस 23 ऑफ मार्च को ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है। Now next आपका क्वेश्चन है, name the state that has launched a Labha Laghu Bana Jatiya Drabya Karya Yojana, a state funded minimum support price scheme for a minor forest produce. तो इनमें से कौन सा स्टेट है जिसने इस लाभा योजना को लॉन्च किया है? तो आंसर आपका हो जाएगा it is done by the Odisha government, ठीक है। ओडिशा के आपके सीएम कौन है? नवीन पटनायक जी, जिन्होंने इस स्कीम को लॉन्च किया है, ठीक है। इस स्कीम के बारे में देखें, योजना के बारे में देखें तो इस स्कीम के अंडर जो प्राइमरी कलेक्टर्स होंगे from our tribal communities, they can sell the minor forest produce they collected at a procurement centre of a Tribal Development Corporative Corporation Limited of Odisha at a minimum support price, ठीक है। तो ये मेन पॉइंट है इसका। अभी जो सेंटर्स होंगे इन्हें मैनेज कौन करेगा? सेल्फ हेल्प ग्रुप इसे मैनेज करेंगे and other designated agencies assisted by the TDCCOL, ठीक है। अब यहाँ पे थर्ड पॉइंट क्या कह रहा है, after collection the amount will be transferred as a direct benefit transfer to the beneficiaries account, ठीक है। इसके साथ साथ the procurement automation system जो है they will, it will record the information like total collection of a minor forest produce, detail of a primary collector and procurement point. ठीक है, इसके साथ साथ जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट का मेन एम क्या है इसे लॉन्च करने का, कि इसका मेन एम है कि यहाँ पे thirty thousand, initially thirty thousand tribal beneficiaries जो हैं उनको स्कीम के अंडर बेनिफिट हो। ठीक है, और इसे बाद में एक्सपेंड किया जाएगा ओवर the 1 lakh beneficiaries. ठीक है, टोटल इन्वेस्टमेंट यहाँ पे जो स्कीम के, स्कीम में करा जा रहा है by the state government, it is your 100 crore for the scheme. And यहाँ पे जो self help group and other agencies हैं जो इसमें इन्वॉल्व होंगी उनको 2% कमीशन भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है which among the following country, countries take exit from the economic community of a West African states, that is ECOWAS। तो इस, अ, ये जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, इस ऑर्गेनाइजेशन से कौन सी कंट्रीज हैं जिन्होंने अभी रिसेंटली एग्जिट लिया है, तो आंसर आपका हो जाएगा माली, नाइजर, बो-, अ, बुर्किना फासो। तो तीनों यहाँ पे जो कंट्रीज हैं इन्होंने इस ऑर्गेनाइजेशन से एग्जिट ले लिया है। तो आंसर क्या हो जाएगा, option number E, all A B and C are correct. ठीक है, अब जो ECOWAS है ये ऑर्गेनाइजेशन है through which the Western African government encourages economic development in the region. ठीक है, नाउ नेक्स्ट है the union minister of civil aviation Jyotiraditya से-, अ, Jyotiraditya M Scindia virtually inaugurated a Udan flight connecting Dehradun and dash. तो रिसेंटली जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं सिविल एविएशन के, इन्होंने वर्चुअली इनॉग्रेट किया था उड़ान फ्लाइट जो देहरादून को कनेक्ट करती है पिथौरागढ़ से। ठीक है, तो आंसर आपका हो जाएगा it is option number C. अब ये जो फ्लाइट्स हैं ये आपका, अ, कौन कनेक्ट कर रहा है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, जो इसे ऑपरेट कर रही है, तो फ्लाई बिग ऑपरेशन, अ, यहाँ पे आपकी ऑपरेशन करने वाली ऑर्गेनाइजेशन है जो आरसीएस उड़ान स्कीम के तहत यहाँ पे ऑपरेट करेगी फ्लाइट्स को। ठीक है, अब ये जो फ्लाइट्स है यहाँ पे 19 seater twin, uh, twin inverter D H C six four hundred aircraft को यूज किया जाएगा पैसेंजर्स के लिए, और ये सर्विस वीक में इनिशियली 3 दिन प्रोवाइड की जा रही है, मंडे, ट्यूसडे एंड फ्राइडे को। ठीक है, नाउ नेक्स्ट है which statement is incorrect with respect to the French president, French president Emmanuel Macron visit to India. तो आप सभी को पता है जो सेवेंटी फिफ्थ रिपब्लिक डे हमने मनाया था उसमें चीफ गेस्ट कौन थे, आपके फ्रेंच प्रेसिडेंट थे। ठीक है, तो इनका यहाँ पे 2 दिन का विजिट था, उसी में इन्होंने बहुत सारे एमओयू साइन की है, अनाउंसमेंट साइन, अ, अनाउंसमेंट की है, तो वो सब अभी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो पहला पॉइंट यहाँ पे क्या कह रहा है, during the visit French president Emmanuel Macron and PM Narendra Modi adopted the roadmap for defense industrial partnership for collaboration in co-design, co-development and co-production of a military hardware and space corporation. ठीक है, यहाँ पे ये चीज नोट करना है कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी जा रही है। फाइन, तो सेकंड स्टेटमेंट क्या है, जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है इंडिया की and ministry of ministry for arm forces French Republic sign a letter of intent, इन दोनों के बीच में लेटर ऑफ इंटेंट साइन हुआ है on a defence space partnership. Third statement है framework arrangement on a corporation concerning funding of a research product between research projects between, uh, Department of Science and Technology and Agency National, National Delay Recherche from, uh, from the French Republic was also signed during his visit.
तो यहाँ पे फ्रेमवर्क अरेंजमेंट भी, अग्रीमेंट भी यहाँ पे साइन किया गया है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट है जो इंडिया की ministry of health and family welfare है और ministry of labour health and solidarity of a French Republic sign declaration of intent on a corporation in the field of health and medicine, ठीक है। लास्ट पॉइंट क्या है, जो इंडिया की एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन लिमिटेड है एंड फ्रांस की जो एरियन स्पेस एस ए एस है, इन दोनों ने मिलकर स्पेस सेक्टर के लिए एमओयू साइन किया है, ठीक है। तो हमें बताना है इनकरेक्ट स्टेटमेंट, तो आंसर आपका है यहाँ पे ऑप्शन नंबर ई, ठीक है। जो इंडिया की न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड है, इस कंपनी ने यहाँ पे एमओयू साइन किया है स्पेस सेक्टर के लिए, ठीक है। नाउ अब की पॉइंट्स देख लेते हैं। यहाँ पे जो विजिट थी इनकी, जो टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड है, इन्होंने फ्रेंच की जो, फ्रांस की जो आपकी कंपनी है एयरबस हेलीकॉप्टर्स, इसके साथ एमओयू साइन किया है सेटअप करने के लिए final assembly line for a H one two five helicopters in India, ठीक है। अब ये जो ऑपरेशन है बेसिकली ये जो आप, ये जो फाइनल असेंबली लाइन की बात की जा रही है, ये आपका एक्सपेक्टेड है कि ये स्टार्ट हो जाएगा बाय 2026, ठीक है। नाउ नेक्स्ट यहाँ पे है India's ministry of personnel public grievance and pension and France की जो ministry of public sector transformation and civil service है, इन दोनों ने मिलकर यहाँ पे लेटर ऑफ इंटेंट साइन किया है on public administration and administrative reforms के लिए, ठीक है। अब इंडिया और फ्रांस के बीच में एक जो अग्रीमेंट है वो भी रिन्यू किया यहाँ पे किया गया है between the ministry of housing and urban affairs and ministry of ecological transition and territorial cohesion, जो फ्रांस की आपकी मिनिस्ट्री है, on cooperation in the field of sustainable urban development, ठीक है। किस चीज़ के लिए? सस्टेनेबल अर्बन डेवलपमेंट के लिए यहाँ पे जो है इन्होंने इस अग्रीमेंट को साइन किया है, रिन्यू किया है इसे, ठीक है। अब ऐसे ही इंडिया और फ्रांस ने यहाँ पे कमिट किया है to strengthen the cooperation in the South West Indian Ocean building on a joint surveillance mission conducted from French territory of a La Reunion in 2020 and 2022, ठीक है। इसके अलावा जो फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं इन्होंने विजिट किया था जयपुर का आपका राजस्थान का शीश महल और दीवाने आम, ठीक है। इनका जयपुर में आपका विजिट था राजस्थान में, जहाँ पे इन्होंने इन जगहों पे विजिट किया था। इसके साथ साथ पीएम मोदी जी ने जो अयोध्या का राम मंदिर है उसका रेप्लिका भी इनको जो है गिफ्ट में दिया था, ठीक है। अब इसके साथ साथ यहाँ पे जो अनाउंसमेंट की गई है इंडिया और फ्रांस की तरफ से वो देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे इंडिया और फ्रांस ने अनाउंसमेंट की है to set up a solar academy in a Senegal under the star C programme of a international solar alliance ISA का, ठीक है। इसके अलावा जो आपका Safran India Shakti jet engine deal है, ठीक है, under the under the proposed this Safran India Shakti jet engine deal, France based Safran company जो है ये ट्रांसफर करेगी 100% of technology across design, development, certification and production phases of the project. ठीक है, थर्ड स्टेटमेंट है, यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, ये इंट्रोड्यूस करेंगे young professional scheme under the migration and mobility partnership agreement which enables, ये क्या इनेबल करेगा, exchange individuals age 18 to 35 years and यहाँ पे जो वीजा वैलिडिटी है ये भी एक्सटेंड की जाएगी 5 इयर्स तक for Schengen visas for Indian students studying master degrees in the France. ठीक है, नेक्स्ट है operationalisation of a UPI, unified payment interface at a Eiffel Tower Paris France. ये भी अनाउंसमेंट किया गया है कि वहां पे इसे ऑपरेशनलाइज किया जाएगा। साथ में ही setting up of India's consulate in Marseilles and French bureau de France in Hyderabad, तो ये भी यहाँ पे सेटअप किया जाएगा इंडिया में हैदराबाद में। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to the All India survey on a higher education 2021-2022 released by the Department of Higher Education under the Ministry of Education, the gross enrollment ratio, which is a number of students enrolled in a higher education as a percentage of individuals जिनकी एज 18 से 23 साल के बीच में है। ठीक है, नाउ यहाँ पे इस सर्वे में बोला गया है कि जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है हायर एजुकेशन का for the age group 18 to 23 years, ये इंक्रीज हुआ है 21-22 में। ठीक है, कितना इंक्रीज हुआ है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 28.4% ये इंक्रीज हुआ है और इससे पहले ईयर में 27.3%, 27.3 इसका डेटा था 2020-21 का। ठीक है, अब इस सर्वे से रिलेटेड जो आपके की पॉइंट्स हैं वो देख लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट आपका है, जो इस सर्वे है, इस सर्वे में रजिस्टर किए गए थे universities, colleges and standalone institution. कितने कितने इंस्टीट्यूशंस को यहाँ पे जो है रजिस्टर किया गया था इस सर्वे में, 1168 यूनिवर्सिटी, ठीक है, four forty five thousand four hundred seventy three colleges, twelve thousand two standalone institution, जिसमें से 1162 यूनिवर्सिटीज ने रिस्पॉन्ड किया है, 42,825 कॉलेजेस ने एंड 10,576 स्टैंड अलोन इंस्टीट्यूशंस द्वारा यहाँ पे रिस्पॉन्ड किया गया था इस सर्वे के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है टोटल स्टूडेंट एनरोलमेंट जो हायर एजुकेशन में देखने को मिले हैं हमें, ये इस बार बड़ा है। कितना बड़ा है, it is around 4.33 crore. ठीक है, 2020-21 में ये आपका 4.14 करोड़ था। ठीक है, फीमेल एनरोलमेंट भी यहाँ भी हमें जो है इंक्रीज देखने को मिला है 2021-22 में, which is 2.07 crore. अब यहाँ पे अगर हम शेड्यूल कास्ट की बात करें तो यहाँ पे भी इनके जो स्टूडेंट्स हैं शेड्यूल कास्ट के, वो भी यहाँ पे बड़े हैं, 66.23 लाख यहाँ पे हमें जो है डेटा देखने को मिला है। ठीक है, फिर जेंडर पैरिटी इंडेक्स की बात करें तो यहाँ पे बेसिकली ये आपका रेशियो होता है फीमेल ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो। ठीक है, एंड मेल का which is 1.01, ठीक है। Then total number of faculties या टीचर्स जो 2021-22 में यहाँ पे देखने को मिले हैं वो आपके हैं 15.998 लाख, ठीक है। इसके अलावा नंबर, नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज जो 2021-22 में इंक्रीज हुई हैं which is 1168 2021-22 में, ठीक है। इसमें से 17 यूनिवर्सिटीज सिर्फ विमेंस के लिए ही यहाँ पे ओपन हुई हैं, ठीक है। Now next यहाँ पे बात करते हैं जो आपके स्टेट से रिलेटेड डेटा है, जैसे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज जिसमें हाईएस्ट ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो देखने को मिला है हमें। चंडीगढ़ सबसे पहला आपका नंबर आ जाता है, फिर पुडुचेरी, दिल्ली, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, केरला एंड तेलंगाना, ठीक है। ऐसे ही लार्जेस्ट स्टेट्स की कैटेगरी में, ठीक है, तमिलनाडु ने यहाँ पे टॉप, टॉप किया है in terms of highest gross enrolment ratio, ठीक है, in a higher education institution, institutions, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे लोएस्ट जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो देखने को मिला है स्टेट्स यहाँ पे आ, आ जाते हैं आपके असम, बिहार, झारखंड, ठीक है। और लक्षद्वीप आपका जो है यहाँ पे सबसे कम जो है ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो देखने को मिला है क्योंकि यहाँ पे कोई हायर इंस्टीट्यूशंस नहीं है, ठीक है। इसके अलावा टॉप 10 स्टेट्स जहाँ पे हाईएस्ट नंबर ऑफ कॉलेजेस हमें देखने को मिले हैं, इस पे सबसे पहला नंबर जहाँ सबसे ज़्यादा कॉलेजेस हाईएस्ट देखने को मिले हैं वो है आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है, which is followed by Maharashtra, Karnataka, Rajasthan, Tamil Nadu, Madhya Pradesh, Andhra Pradesh, Gujarat, Telangana and your West Bengal, ठीक है। ऐसे ही अगर डिस्ट्रिक्ट के कैटेगरी में बात करें तो बेंगलुरु सबसे टॉप नंबर पे है जहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलेजेस जो है वो आपको देखने को मिले हैं हमें। और स्टेट एंड यूनियन टेरिटरीज की बात करें जहाँ पे हाईएस्ट कॉलेज डेंसिटी देखी गई है which is number of colleges per lakh population, ये भी आपके कर्नाटका में देखी गई है, followed by Telangana, Andhra Pradesh, Himachal Pradesh and Puducherry, ठीक है। Now next है, the Union Minister of Environment, Forest and Climate Change Bhupendra Yadav has announced that the 5 wetlands from India were uh, designated as a Ramsar site, which leads to the total of dash Ramsar sites in India. ठीक है, अभी तक जो है 75 रामसर साइट्स थे, बट इनका अगर ये 5 वेटलैंड जो है ये इंक्लूड हो जाते हैं, इसके बाद total number of wetland Ramsar sites जो हो जाएंगी वो आपकी हो जाएंगी 80, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा it is option number D. कौन कौन सी ये आपके न्यूली डेजिग्नेटेड रामसर साइट्स हैं, तो 3 तो कर्नाटका की आपकी हैं, ठीक है, which is Ankasa Mudra bird conservation reserve, then Agahansani estuary, ठीक है, then Magadi Kere conservation reserve of Karnataka, and दो आपके तमिलनाडु से हैं which is Karaveti bird sanctuary and Longwood Shola reserve forest, ठीक है।
Now next है, name the organization that, that has signed an MOU with the National Highway Authority of India to enhance the quality of national highways network. तो इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके साथ नाही ने एमओयू साइन किया है एनहांस करने, एनहांस करने के लिए नेशनल हाईवेज नेटवर्क को? तो आंसर आपका हो जाएगा it is option number C, geological survey of India. ठीक है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है? जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। और इस एमओयू के तहत जो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, जीएसआई जो है, ये प्रोवाइड करेंगी site specific geotechnical consultancy services which is related to the preparation of your geological maps and assist in analyzing the detailed project reports from the geotechnical perspective. ठीक है, अब ये जो एमओयू है यहाँ पे सिग्नेटरीज कौन कौन से कौन थे आपके, जैसे नाही के चेयरमैन हो गए संतोष कुमार यादव एंड साइबल घोष और जो आपके डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल हैं जीएसआई के, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, the RBI has revised the eligibility norms for the inclusion of a urban cooperative banks in the second schedule of the RBI Act 1934. As per the revised norm, UCBs must maintain, uh, maintain the CRAR of at least dash percent higher than the minimum requirement for the tier to enhance capital strength and resilience to risk. तो यहाँ पे आरबीआई ने जो है एलिजिबिलिटी नॉर्म्स जो है अर्बन कॉर्पोरेटिव बैंक्स के लिए वो रिवाइज की हैं second schedule of RBI act 1934 के तहत। ठीक है, अब यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है कि जो यूसीबीएस हैं, यूसीबीज हैं जो, इनको जो capital to risk weightage asset ratio है ये इन्हें जो है मेंटेन करना है at least 3% more than the minimum C R A R requirement जो एप्लीकेबल होती है यूसीबीज के लिए। ठीक है, तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, it is option number B. ठीक है, 3%। नाउ इसके साथ साथ और क्या क्राइटेरिया है, ठीक है, एक और चीज, ये जो इंस्ट्रक्शन है they are issued under the clause of a sub section 6 of section 42 of RBI act 1934। कभी कभी सेक्शन भी पूछ लिया जाता है। ठीक है, बाकी क्राइटेरिया देख लेते हैं कि जो बैंक्स हैं, जो यूसीबीज बैंक्स हैं, they shouldn't be any major issues flagged by the RBI in terms of regulations and supervision. ठीक है, एंड जो licence three, tier 3, tier 4 UCBs हैं, they must meet the RBI's financially sound and well managed criteria. तो ये भी ध्यान में रखना है। इसके साथ साथ आरबीआई ने रिसेंटली अलाउ किया है टैरिफ रेट कोटा होल्डर्स को to make advance, advance payment for a gold import via India International Bullion Exchange Exchange IFSC Limited. ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर टैरिफ रेट कोटा की बात कर लेते हैं। टैरिफ रेट कोटा क्या होता है, इसको ऐसा समझते हैं जैसे एक इंडिया है, ठीक है, इंडिया हमारी कंट्री है और एक आपकी रशिया है। ठीक है, जैसे इंडिया को, इंडिया जो है रशिया से ऑयल बाय कर रहा है, लेट्स टेक द एग्जांपल. ठीक है, तो इंडिया ने यहाँ पे क्या किया है कि अगर 1000 यूनिट का या 1000 मिलियन टन का हम जो ऑयल है वो परचेज कर रहे हैं, तो इसमें इंपोर्ट कर रहे हैं, तो इसमें 1000 की जो लिमिट है यहाँ पे सिर्फ 2% इंपोर्ट ड्यूटी देनी होगी रशिया को। ठीक है, ऐसे ही अगर ये वन थाउजेंड लिमिट से ज़्यादा बढ़ जाता है तो जो इम्पोर्ट ड्यूटी है वो आपकी जो है फाइव परसेंट कर दी जाएगी, ठीक है। जैसे अगर फिफ्टीन फिफ्टीन हंड्रेड का जो आपका है यूनिट पार कर जाता है या फिफ्टीन हंड्रेड हो जाती है, अबव वन थाउजेंड यूनिट हो जाती है, इन that case इन्हें फाइव परसेंट का इम्पोर्ट ड्यूटी देना होगा, ठीक है। तो यही चीज़ होती है आपकी टैरिफ रेट कोटा, जहाँ पे कुछ लिमिट तक आपको छूट दी जाती है, ठीक है। अब जैसे बिजली का बिल होता है, जैसे हिमाचल में आपका अगर सौ यूनिट तक बिल आता है, ठीक है, तो वहाँ पे आपको ज़ीरो ज़ीरो बिल आता है हंड्रेड यूनिट्स तक। उसके बाद आपकी जो यूनिट्स हैं वो काउंट होती हैं, उसका पे आपको करना होता है, ठीक है। तो ऐसे ही जैसे वन थाउजेंड है, वन थाउजेंड यूनिट का यहाँ पे टू परसेंट इम्पोर्ट ड्यूटी लगेगी, पर जो एक्स्ट्रा फाइव हंड्रेड यूनिट्स हैं इसका फाइव परसेंट यहाँ पे इम्पोर्ट ड्यूटी देना होगा, ठीक है। तो ये आपका आ जाता है tariff rate quota. I hope आपको ये समझ आया होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि जैसे गोल्ड इंपोर्ट के लिए यहाँ पे जो है ये एडवांस पेमेंट का क्राइटेरिया दिया गया है, तो ऐसे ही यहाँ पे आपको पूछा सकता है कि गोल्ड के लिए है या फूड के लिए है, कौन से प्रोडक्ट पे जो है ये टैरिफ रेट कोटा होल्डर्स को छूट दी जा रही है एडवांस पेमेंट के लिए, ठीक है। Now next है, recently in February the RBI directed which payment bank to stop onboarding of a new customers with a immediate effect. तो इसमें से कौन सा आपका पेमेंट बैंक है जिसके लिए आरबीआई ने यहाँ पे क्या बोला है कि इनको अपने ऑनबोर्डिंग जो न्यू कस्टमर्स हैं उनको ऐड नहीं करना है इनको, ठीक है, वो चीज़ इनको बंद करनी होगी सर्विस। तो आंसर आपका हो जाएगा it is Paytm payment bank, ठीक है। आंसर है ऑप्शन नंबर ई। और यहाँ पे एमडी एंड सीईओ कौन है आपके पेटीएम पेमेंट बैंक के, it is Surinder Chawla और हेडक्वार्टर इसका नोएडा नोएडा उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है, ठीक है। Now next है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which ministry won the award in a best marching contingent and tableau award for the Republic Day parade 2024 by panel of जजेस इन बेस्ट टैबल्यू मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट कैटेगरी। तो आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा that is ministry of culture को ये अवार्ड दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे दो अवार्ड बेसिकली दिए जाए गए हैं, एक तो पैनल ऑफ जजेस ने जो डिसाइड किए हैं एंड दूसरा जो पब्लिक ने डिसाइड किया है ऑनलाइन पोल से, ठीक है। तो यहाँ पे बात हो रही है जो पैनल था आपका जजेस का, उन्होंने डिसाइड किया था, तो आंसर आपका हो जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, ठीक है। और रिपब्लिक डे के दिन जो आपकी गणतंत्र दिवस की परेड हुई थी उसमें नाइन टैबल्यू मिनिस्ट्री और ऑर्गेनाइजेशन से यहाँ पे आपकी झांकियाँ जो है वो इंक्लूड की गई थी, ठीक है। यहाँ पे आप सारी मिनिस्ट्री और जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो देख सकते हो, ठीक है। नाउ पूरी प्रॉपर लिस्ट की बात करें अगर, तो जो पैनल ऑफ जजेस थे इन्होंने best marching contingent contingent among the three services ये दिया, ये अवार्ड दिया गया था सिख रेजिमेंट कंटीजेंट को, इन्होंने इनको सेलेक्ट किया था। फिर best marching contingent among the CAPF other auxiliary forces, इसमें Delhi police women marching contingent को ये अवार्ड दिया गया है। Then best three tableau states और यूनियन टेरिटरी की बात करें तो फर्स्ट अवार्ड यहाँ पे उड़ीसा को दिया गया है, then Gujarat और फिर तमिलनाडु थर्ड अवार्ड, ठीक है। Then best tableau ministry and department, ये हम डिस्कस कर चुके हैं मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जिसकी झांकी थी about the Bharat mother of democracy, ठीक है। स्पेशल प्राइज की बात करें, ये दिया गया था central public works department, central विस्टा विकसित भारत का प्रतिबिंब, ठीक है, ये इसकी झांकी का मेन मोटो था, ठीक है। फिर स्पेशल मोमेंटो ये आपका वंदे भारतम डांस ग्रुप को दिया गया है, ठीक है। Then online पोल की बात करें तो इसमें किन किन को सेलेक्ट किया गया है, तो best marching contingent among the three services ये Rajputana rifle regimental marching contingent को दिया गया है। Then best marching contingent among the CAPF other auxiliary forces ये सीआरपीएफ विमेन मार्चिंग कंटीजेंट को दिया है। Then state and unit की बात करें तो यहाँ के जो टैब्ल्यू थे आपके टैब्ल्यू, ठीक है, उसमें फर्स्ट अवार्ड दिया गया है गुजरात को, सेकंड उत्तर प्रदेश, थर्ड आंध्र प्रदेश, ठीक है। Then best tableau central और सेंट्रल मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट्स की बात करें तो vibrant villages ministry of home affairs की जो झांकी थी उसके लिए उसे यहाँ पे सेलेक्ट किया गया है, ठीक है। Then next है in January 2024 the Sultan Ibrahim Ibni Al Marhum Sultan Iskandar became the seventeenth king of which country. तो ये आपके सेवनटीन्थ किंग बने हैं मलेशिया के, ठीक है। आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इनका जो टेन्योर है वो पाँच साल का है और इन्होंने सक्सीड किया है अल सुल्तान अब्दुल्ला इब्नी सुल्तान अहमद शाह को, जो सिक्सटीन्थ किंग थे यहाँ के, ठीक है। इसके अलावा डेप्यूटी किंग भी अपॉइंट किए गए हैं जिनका नाम है सुल्तान नाजरीन मुजुद्दीन शाह, जिनका थर्ड टाइम थर्ड टर्म यहाँ पे स्टार्ट हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर की बात करें मलेशिया की तो इनका नाम है अनवर इब्राहिम, कैपिटल है कुआलालंपुर, करेंसी इसकी है मलेशियन रिंगिट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the chess player who won masters title at 86th edition of a Tata Steel chess tournament 2024 जो आपका नीदरलैंड में हुआ था, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा जो चाइना के प्लेयर हैं वी यी, इन्होंने इस टाइटल को जीता है मास्टर टाइटल को, और इन्होंने डिफीट किया है इंडिया के गुकेश डी को, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। अब इसके अलावा यहाँ पे दो टाइटल होते हैं, एक तो मास्टर टाइटल होता है, एक आपका होता है चैलेंजर टाइटल, ठीक है। अब जो चैलेंजर टाइटल है इसमें जो जीतता है उसे नेक्स्ट ईयर या नेक्स्ट एडिशन में, जैसे एटी सेवन्थ एडिशन होगा तो यहाँ पे जो चैलेंजर्स टाइटल के विनर हैं जिनका नाम है जीएम लिन लूके मेंडोन मेंडोन का, जो इंडिया के प्लेयर हैं, ये आपके मास्टर टाइटल के लिए प्ले करेंगे, ठीक है, खेलेंगे। और इन्होंने डिफीट किसे किया था, इंटरनेशनल मास्टर दिव्या देशमुख, जो इंडिया के ही प्लेयर हैं, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पे नोट करना है आपको कि जो जीएम आर प्रगनंदा है ये इंडिया के नंबर वन चेस प्लेयर बने हैं, इन्होंने डिफीट किया है, ठीक है, after he defeated the re reigning world champion GM Ding Liren in the fourth round of Tata Steel chess tournament 2024 Masters, ठीक है। इसके साथ साथ एक और चीज नोट करनी है, जो आर प्रगनंदा है इन्होंने सरपास किया है विश्वनाथ आनंद का जो रेटिंग है, ठीक है, F I D E rating जो आपकी विश्वनाथ आनंद जी की थी twenty seven two thousand seven hundred forty eight, वहीं पे इनकी जो पॉइंट्स हैं बेसिकली रेटिंग जो है इनकी twenty seven two thousand seven hundred forty eight point three points है, ठीक है। तो पॉइंट थ्री से जीरो पॉइंट थ्री पॉइंट से ये आगे हो गए हैं, ठीक है, इन्होंने विश्वनाथ आनंद को सरपास कर दिया है, ठीक है।
ये ध्यान में रखना आपको। Now next है the Indian Coast Guard Day is annually observe across India on dash. तो इंडियन कोस्ट गार्ड डे हम ऑब्जर्व करते हैं फर्स्ट ऑफ February को, ठीक है। आंसर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, it is option number C. इसकी शुरुआत 1977 में की गई थी, फर्स्ट February 1977 में। जो इंडियन कोस्ट गार्ड है, coast guard act 1978 of the parliament of India, इसके तहत इसे यहाँ पे स्टैब्लिश किया गया था और फॉर्मली इसे इनॉग्रेट किया गया था 1978 में, ठीक है, 19 अगस्त 1978 में बाय the, उस टाइम पे जो प्राइम मिनिस्टर थे मोरारजी देसाई, उन्होंने इसे इनॉग्रेट किया था, ठीक है। अब इस बार कौन सा एडिशन था, तो it was 48th addition या 48th raising day आप भी बोल सकते हो इसको, ठीक है। डायरेक्टर जनरल कौन है इंडियन कोस्ट गार्ड के, तो इनका नाम है राकेश पाल, ठीक है। हेडक्वार्टर्स का लोकेटेड है आपका न्यू दिल्ली दिल्ली में और मोटो है we protect वयम रक्षामा, रक्षामा, ठीक है। Next is the Justice P S Dinesh Kumar was appointed as a Chief Justice of which among the following High Court? तो इनमें से कौन से स्टेट के हाई कोर्ट के ये आपके चीफ जस्टिस बनाए गए हैं, ठीक है। तो आंसर आपका हो जाएगा that is Karnataka high court के। Answer here is option number B. Now next question है, which state government has signed a MOU with the NTPC Green Energy Limited NGEL for the development of a green hydrogen and its derivatives projects including green ammonia and green methanol, ठीक है। तो इनमें से कौन सा स्टेट गवर्नमेंट ने ये एमओयू साइन किया है, तो महाराष्ट्र ने साइन किया है, ठीक है। अब ये जो प्रोजेक्ट्स है इसकी कैपेसिटी जो आपकी है it is up to 1 million tons per annum and ये डेवलप करेगा, ठीक है। इसको डेवलप करने के लिए बेसिकली इन्वेस्टमेंट जो दी गई है वो है समथिंग अराउंड your 80,000 crore, ठीक है। अब यहाँ पे जो एमओयू साइन हुआ है इसमें इन्होंने इंक्लूड किया है about the pumped storage projects of a 2 gigawatt, ठीक है। एंड साथ में ही it will, they will develop the renewable energy projects with और without storage of up to 5 gigawatt in Maharashtra, ठीक है। सिग्नेटरीज की बात करें तो यहाँ पे मोहित भार्गवा जो आपके सीईओ हैं एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड के, एंड जो एकनाथ शिंदे जो सीएम है महाराष्ट्र के, उनकी प्रेजेंस में ये एमओयू साइन हुआ था, ठीक है। यहाँ पे आप इमेज देख सकते हो। Now next is the dash Union Minister of Ministry of Coal has launched a web portal called CCares to digitize the records and work process of the Coal Mines Provident Fund Organization. तो बेसिकली जो CMPFO है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है मिनिस्ट्री ऑफ कोल के अंडर, ठीक है। जो बेसिकली जो प्रोविडेंट फंड है इनके जो बेसिकली एम्प्लॉयज़ हैं, सब्सक्राइबर हैं, पेंशनर्स हैं, उनके जो आपके प्रोविडेंट फंड होते हैं ये उन्हें मैनुअली प्रोसेस करती है उनके सेटलमेंट्स क्लेम को। इसी वजह से यहाँ पे जो प्रहलाद जोशी हैं, जो यूनियन मिनिस्टर हैं मिनिस्ट्री ऑफ कोल के, उन्होंने इस पोर्टल को लॉन्च किया है जिसका नाम है सी केयर, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है। अब ये जो पोर्टल है इसे डिजाइन और डेवलप किया है सीडेक ने, centre for development of advance computing ने, ठीक है, जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है आपकी ministry of electronics and information technology की, ठीक है। अब कोल माइंस प्रोविडेंट फंड की बात करें, ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, तो इसके कमिश्नर हैं करंटली विजय कुमार मिश्रा। हेडक्वार्टर इसका लोकेटेड है आपका झारखंड में, धनबाद झारखंड, और इसे 1948 में स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है।
नेक्स्ट है the Union Minister of Port Shipping and Waterways Sarbananda Sonowal launch the two digital modules namely maritime single window module and mercantile maritime department module within the dash platform, जो आपका national logistic portal marine platform है, ठीक है। तो आंसर आपका हो जाएगा, इसका नाम है सागर सेतु, ठीक है। Answer is option number B. Now ये जो मॉड्यूल्स हैं इनके बारे में बात करते हैं। जो आपका मैरीटाइम सिंगल विंडो मॉड्यूल है, इसे डिजाइन किया गया है to digitalise the exchange of maritime related information and documents, ठीक है। तो इन डॉक्यूमेंट्स को, इन इंफॉर्मेशन को डिजिटलाइज करने के लिए इसे डिजाइन किया गया है। और साथ में ही ये जो मॉड्यूल है ये हेल्प करेगा ministry of port shipping and waterways के साथ कि ये अलाइन करे विद अ ग्लोबल स्टैंडर्ड जो सेट किए हैं आपका इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन ने, ठीक है। साथ में ही ये जो मॉड्यूल है it will enables the online submission of documents जो रिलेटेड है आपके arrival stay, departure of a ship and communicates it to the stakeholders involved in international maritime trade. और ये अलाउ करेगा for the swift approval by various authorities and it will also reduce the waiting time, ठीक है। वेसल्स का वेटिंग टाइम जो होगा उसको कम करेगा and goods in a ports by up to forty percent, ठीक है। नाउ जो आपका नेक्स्ट मॉड्यूल है मर्चेंटाइल मैरीटाइम डिपार्टमेंट मॉड्यूल, इस मॉड्यूल में आपके दो कोर फंक्शनैलिटीज ऐड की हैं in the maritime mobile domain process. पहला आपका फंक्शन है वेसल डिटेंशन फंक्शन एंड दूसरा है वेसल रिलीज फंक्शन। जो वेसल डिटेंशन फंक्शन है ये इनेबल करेगा जो मैरीटाइम मोबाइल डोमेन ऑफिशियल्स हैं कि ये मॉनिटर करें status of ships at the port, facilitating the planning of a vessel inspection. साथ में ही जो वेसल रिलीज इन फंक्शन है ये क्या करेगा, ये ये यूज किया जाएगा by the maritime mobile domain to update the release of the status of a vessel and signalling it to readiness to the depart the port, ठीक है। तो ये सारी चीजें याद रखनी है। Now next यहाँ पे बात करते हैं इस इवेंट के दौरान, ठीक है, जो लॉन्च इवेंट हुआ था इन दोनों मॉड्यूल का, इसमें स्वच्छता पखवाड़ा अवार्ड्स भी यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किए गए थे, ये दिए गए थे, ठीक है। ये प्रेजेंट किए गए थे ministry of port shipping and waterways के ऑर्गेनाइजेशंस को, ठीक है, इनके कंट्रीब्यूशन के लिए towards the cleanliness and sanitation initiatives, ठीक है। पहले यहाँ पे विनर है, first winner inland waterways authority of India, second है Indian maritime university of Chennai Tamil Nadu and third है Visakhapatnam port of Visakhapatnam Andhra Pradesh, ठीक है। Now next is name the country that has signed a MOU with India on procurement of a defense material and equipment. तो इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन, कौन सी आपकी कंट्री है जिसने साइन किया है एमओयू इंडिया के साथ for procurement of defence material और इक्विपमेंट, ठीक है, एंड इक्विपमेंट। तो आंसर is Oman, ठीक है। अभी रिसेंटली इंडिया और ओमान की twelfth joint military corporation committee meeting हुई थी, ठीक है, मस्कट ओमान में इन month of January. उसी के दौरान यहाँ पे इस एमओयू को साइन किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे सिग्नेटरीज कौन थे? इंडिया के जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं गिरिधर अर, अरमाने, ठीक है, एंड जो आपके डॉक्टर मोहम्मद बिन नसीर बिन अली अल जबी हैं, secretary general of ministry of defence of Oman, इनके बीच में ये एमओयू साइन हुआ है, ठीक है।
अब यहाँ पे कैपिटल की बात करें आपकी ओमान की, तो ये मस्कट है, करेंसी इसकी है ओमानी रियाल, ठीक है। यहाँ पे इमेज देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which company has sign a frame and individual licence agreement for licence production and localization of a motoring and turbine union that is MTU International Maritime Organization tier second compliant series 4000 marine engines with the Rolls Royce. ठीक है, तो इनमें से कौन सी इंडिया की ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने रोल्स रॉयस के साथ एमटीयू यहाँ पे बेसिकली जो है अग्रीमेंट साइन किया है, लाइसेंस अग्रीमेंट किस चीज़ के लिए, for licence production and localization of MTU. ठीक है, तो answer is it is Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited. ठीक है, आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। अब यहाँ पे जो इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन है इसकी टीयर सेकेंड इंजन जो हैं, ठीक है, ये यहाँ पे डेवलप मैन्युफैक्चर किए जाएँगे at the diesel engine plant of G, GRSE, Garden Reach Shipbuilders and Engineers Limited in a Ranchi, Jharkhand. ठीक है, नाउ नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, the Rolls Royce has entered into a 7 year agreement with which company for complex military aero engine component. तो रिसेंटली रोल्स रॉयस ने जो है आज़ाद इंजीनियरिंग जो आपकी तेलंगाना बेस्ड कंपनी है, ठीक है, उसके साथ यहाँ पे 7 साल का अग्रीमेंट साइन किया है for a complex military aero engine components के लिए। ठीक है, अब जो आज़ाद इंजीनियरिंग है ये बेसिकली कंपनी ऑपरेट करती है aerospace, defence, energy and oil and gas industries में। ठीक है, नाउ रोल्स रॉयस की बात करें तो इसके सीईओ एंड एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं टूफन एर्गिन बिलगिक एंड इसका हेडक्वार्टर आपका लंदन यूके में लोकेटेड है। ठीक है, नाउ नेक्स्ट है the Jay Shah secretary of board of control for cricket in India that is BCCI was reappointed as a president of Asian Cricket Council that is ACC for the dash term uh, dash consecutive term. <clears throat> तो रिसेंटली जय शाह जो है इनको अपॉइंट किया गया है आपका प्रेसिडेंट, किस चीज़ का प्रेसिडेंट यहाँ अपॉइंट किया गया है, रिअपॉइंट किया गया है president of Asian Cricket Council का थर्ड टर्म के लिए। ठीक है, इनिशियली इनको जो अपॉइंट किया गया था वो 2021 में अपॉइंट किया गया था और इन्होंने उस टाइम पे सक्सीड किया था नजमुल हुसैन को, हसन को, ठीक है, जो प्रेसिडेंट है आपके बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के। ठीक है, अभी इनको जो है 3 बार कंजिक्यूटिवली यहाँ पे जो है एक्सटेंशन दिया गया है। ठीक है, अब प्रेसिडेंट तो हमने देख लिए हैं आपके एशियन क्रिकेट काउंसिल के, वाइस प्रेसिडेंट कौन है, इनका नाम है पंकज खीमजी। ठीक है, नेक्स्ट है which Bollywood actor recently in February appointed as a brand ambassador of boAt. तो रणवीर सिंह जो है इनको यहाँ पे ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है रिसेंटली बोट का, बोट कंपनी ने। ठीक है, इनका जो आपका कैंपेन है लॉस्ट इन निर्वाणा कैंपेन के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है which state और union territory top the medal tally in the 6th edition of Khelo India Youth Games 2023 जो होस्ट किया था तमिलनाडु ने। तो आंसर आपका हो जाएगा that is इस मेडल टैली को टॉप किया था महाराष्ट्र ने विद अ 158 मेडल। ठीक है, आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा it is option number A. और जिसका फिफ्थ एडिशन था, जो प्रीवियस एडिशन था, वो भी किसने जीता था? वो भी आपका महाराष्ट्र ने जीता था, ठीक है। टॉप फाइव अगर हम यहाँ पे बात करें टॉप फाइव स्टेट्स की, तो सबसे पहला नंबर महाराष्ट्र का है विद अ 57 गोल्ड, ठीक है। तमिलनाडु विद 38 गोल्ड्स, हरियाणा 35 गोल्ड्स, दिल्ली 13, राजस्थान 13, तेलंगाना 13 और उत्तर प्रदेश 11 गोल्ड, ठीक है। टोटल यहाँ पे सबसे ज्यादा मेडल महाराष्ट्र के थे, तमिलनाडु, देन आपके हरियाणा 56 आपके मेडल थे दिल्ली के, 47 राजस्थान, 24 तेलंगाना एंड 42 उत्तर प्रदेश, ठीक है। अब इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट न्यूज़ देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट आपके पॉइंट्स देख लेते हैं। जैसे total 30 overall meet records and national youth records यहाँ पे बनाए गए हैं, जिसमें से आपके आठ रिकॉर्ड जो है वो एथलेटिक्स में है, वहीं वहीं पे बाईस रिकॉर्ड आपके जो हैं वो वेट लिफ्टिंग के, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स जो हैं ये यहाँ पे मैंने इंक्लूड किए हैं, जैसे जो स्विमर पलक जोशी हैं, इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड अपना जो है बनाया है, ब्रोक किया है, नया रिकॉर्ड बना है 200 मीटर बैक स्ट्रोक इवेंट का, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे है जोशना साबर जो उड़ीसा के हैं, इन्होंने वेट लिफ्टिंग में 40 केजी कैटेगरी में नेशनल रिकॉर्ड बनाया है इन स्नैच, ठीक है। देन संजना फ्रॉम हरियाणा, इन्होंने वेट लिफ्टिंग में 76 केजी कैटेगरी में न्यू इम्प्रूव्ड नेशनल रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है in a snatch by lifting the 87 KG and 90 KG in a two rounds, ठीक है। देन आरपी केरथाना जो तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, इन्होंने भी नेशनल यूथ रिकॉर्ड अपना snatch, clean and jerk and overall में बनाया है अंडर दी गर्ल्स 81 केजी कैटेगरी, ठीक है। इसके अलावा आरती टाटा गुंती जो महाराष्ट्र के हैं, इन्होंने 49 केजी कैटेगरी में अपना रिकॉर्ड बनाया है, ठीक है। 170 KG including 75 KG in a snatch and 95 KG in a clean and jerk, ठीक है। नाउ इसके अलावा दुर्गा सिंह जो आपके बिहार से बिलोंग करती हैं, इन्होंने 1500 मीटर रेस जो है उसमें खेलो इंडिया यूथ गेम्स में रिकॉर्ड बनाया है for a timing of a four minutes, ठीक है। नेक्स्ट है Identify the theme of a World Wetland Day 2024 which was observed across the globe on 2nd of February 2024. तो 2024 की जो आपकी थीम थी वर्ल्ड वर्ल्ड वेटलैंड डे की, वो क्या थी? It was wetland and human wellbeing, ठीक है। It was option number D, wetlands and human wellbeing. और सबसे पहले आपका 2022 में जो है फर्स्ट एडिशन ऑब्जर्व किया गया था वर्ल्ड वेटलैंड डे का। तो कभी कभी आपको फर्स्ट एडिशन भी पूछ लिया जाता है कि कौन से ईयर में ऑब्जर्व किया गया था, ठीक है। अब यहाँ पे जो इवेंट ऑर्गेनाइज हुए थे इस दिन में, तो इंटरनेशनल लेवल पे फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो है, इन्होंने Ramsar convention secretariat and Italian ministry of environment and energy security के साथ होस्ट किया था वर्ल्ड वेटलैंड डे सेलिब्रेशन, ठीक है, इन रोम इटली, और ये आपका सेलिब्रेशन ऑनलाइन किया गया था, ठीक है। इसके अलावा इंडिया की बात करें तो इंडिया में ministry of environment forest and climate change, ठीक है, इस मिनिस्ट्री ने along with government of Madhya Pradesh organise किया था नेशनल वर्ल्ड वेटलैंड डे, ठीक है। कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था? इंदौर में। एंड इस इवेंट में जो आपके सेक्रेटरी सेक्रेटरी जनरल हैं रामसर कन्वेंशन के, वो भी उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। It was Musonda Musonda Mumba, ठीक है, जिन्होंने इंडिया का जो इवेंट था उसमें पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपके कुछ सजेशन है तो आप हमें मेल कर सकते हो benchmarkstudy007@gmail.com पे, या फिर आप हमें कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं। सो मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care, have a nice day and all the best for your preparation.